गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Hindi 2nd में पाठ ग्यारह, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द और दूसरा है समूहवाची शब्द। यानी इस वाक्य में दो चीज़ें आपको पढ़ने को मिलेंगी। पहले तो पढ़ेंगे हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, यानी वाक्यांश के लिए एक शब्द। जैसे आप देख रहे हैं, नानी चिट्ठी बांटने वाले आए हैं। फिर तो बेटा ने तो नानी ने क्या कहा, बेटा ऐसे कहो कि डाकिया आया है। यानी चिट्ठी बांटने वाले को क्या कहते हैं, डाकिया। तो ये हो गया चिट्ठी बांटने वाला एक शब्द, एक वाक्य, और डाकिया हो गया एक शब्द। नानी ने तानिया को बताया कि चिट्ठी बांटने वाले को डाकिया कहते हैं। जिस तरह से चिट्ठी बांटने वाला अनेक शब्द हो गए और डाकिया हो गया एक शब्द। कई शब्दों की जगह हम एक शब्द का भी प्रयोग कर सकते हैं। इस एक शब्द से भी बात स्पष्ट हो जाती है। वाक्यांश के लिए एक शब्द भाषा को प्रभावशाली बनाते हैं, यानी एक शब्द में लिखना बहुत अच्छा लगता है। तो इससे हमारी परिभाषा है अनेक शब्दों के लिए। वाक्यांश के लिए जब एक शब्द का प्रयोग किया जाता है तो इसे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द कहते हैं। जैसे आप देखिए, इलाज करने वाला को क्या कहते हैं, डॉक्टर। कक्षा में पढ़ाने वाली अध्यापिका, गाना गाने वाली गायिका। ठीक है, ये तो हो गए आपके वाक्यांश के लिए एक शब्द। अब इसकी एक्सरसाइज है, जो खेलता है उसे क्या कहते हैं, अब ये मिलान करिए, वाक्य के लिए एक शब्द से मिलान करिए। जो खेलता है उसे कहते हैं खिलाड़ी, कक्षा में पढ़ाने वाला शिक्षक, अभिनय करने वाला अभिनेता, जो देखता है उसे कहते हैं दर्शक, और पढ़ने वाला छात्र। इसी तरह से यहाँ पर है, अब यहाँ पर दे रखे हैं आपको चित्र दे रखे हैं, चित्र बताइए कौन क्या कर रहा है और उसे क्या कहते हैं। जैसे बाल काटने वाला नाई, और खाना बनाने वाला या रसोई बनाने वाला रसोईया, कपड़े धोने वाला धोबी, और सेवा करने वाली नर्स। अब यहाँ पर भी ऐसी है, रंगीन वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनकर लिखिए। आपको एक शब्द दे रखे हैं कई सारे, और नीचे वाक्य है, उसके लिए आपको एक शब्द चुन के लिखना कौन सा सही है। जैसे शरारती करने, शरारत करने वाला शरारती, दूर की सोचने वाला दूरदर्शी, पढ़ने के योग्य पठनीय। इसी तरह से ये आपकी एक्सरसाइज हो जाएगी। अब आता है समूहवाची शब्द। जैसे आप देखते हो ना, एक तो एक चीज़ होती है, एक खड़ा होता है, कहीं कहीं तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। जैसे चाबी, एक होती है उसे चाबी बोलती हैं, और जब सब पूरा खूब सारी इकट्ठी जाती हैं तो उसे क्या बोलते हैं, गुच्छा।
तो उसे कहते हैं समूहवाची शब्द, यानी समूह को, चीज़ों के समूह को इकट्ठे समूह क्या कहते हैं। ऊपर की बातचीत में झुंड, गुच्छा और भीड़ शब्दों के, शब्द समूह के लिए प्रयुक्त हुए हैं। वस्तुओं और व्यक्तियों के समूह के विशेष नाम को हम समूह शब्द कहते हैं। समूह के लिए उपयोग में आने वाले विशेष नाम को समूहवाची शब्द कहते हैं। जैसे बंदरों का झुंड, चाबियों का गुच्छा, चाबियों का गुच्छा, अंगूर का गुच्छा, इस तरह की चीज़ें होती हैं। और जब जहाँ बहुत सारे लोग खड़े होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? भीड़। ऐसी छात्रों की भीड़। और जब फूल खूब सारे फूल इकट्ठे हो जाते हैं उनका बनाते हैं तो क्या कहते हैं? गुलदस्ता। हाथियों का झुंड, ऊँटों का कारवां, सबको अलग अलग नाम से पुकारा जाता है। पुलिस का दस्ता, यात्रियों का जत्था, भेड़ों की, भेड़ों का रेवड़, लकड़ियों का गट्ठर और सैनिकों की टुकड़ी। इसी तरह अब इसकी एक्सरसाइज करनी है। यहाँ पर आपको चित्र दिए गए हैं, चित्र और दो ऑप्शन दिए गए हैं। जो सही ऑप्शन है उस पर सही का निशान लगाइए। जैसे ढेर, यह रेत का ढेर, और यहाँ पर है कारवां जा रहा है, ऊँटों का कारवां। और यहाँ नीचे है अभी अब सब्जी रखी सब्जी पत्तों की, तो इसे कहते हैं पत्तों की गड्ढी। और यहाँ अंगूर क्या कहते हैं? अंगूर, बहुत सारे अंगूर होते हैं तो वो होता है गुच्छा। इसी तरह अब यहाँ पर चित्र दे रखे हैं, अब चित्र के लिए एक लिखी है, दुकानदार, वकील, दूध वाला, पुलिस, धोबी, मोची। अभी आगे आपको करना है, अपना नाम लिखिए। मेरा नाम जैसे इसमें दे रखा मेरा अनन्या है, मैं शिक्षिका बनना चाहती हूँ। इसी तरह से आप भी अपना नाम लिख के और आप क्या बनना चाहती हैं वो नाम लिखिए। ठीक है, ये तो हो गया आपका पाठ ग्यारह का चैप्टर पूरा।